हेलो बच्चों, तो देखिए आज मैं आपको एमपी बोर्ड द्वारा अपलोड किए गए प्रश्न बैंक के कक्षा बारहवीं फिजिक्स का फोर्थ यूनिट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करवाऊँगा। तो ये हमारा फोर्थ यूनिट है, तो फोर्थ यूनिट में क्या है तो देखिए, फोर्थ यूनिट का हमारा पहला प्रश्न है, विद्युत चुम्बकीय प्रेरण में प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्न से स्वतंत्र होता है। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्न से स्वतंत्र होता है, तो चार ऑप्शन दिए हमारे पास, फ्लक्स में परिवर्तन, समय, फेरों की संख्या और कुंडली का प्रतिरोध। तो इसमें विद्युत चुम्बकीय प्रेरण में प्रेरित विद्युत वाहक बल कुंडली के प्रतिरोध से स्वतंत्र होता है। तो हमारा इसका जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही है। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, स्वप्रेरकत्व का मात्रक होता है। तो स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है। तो इसमें हमारा थर्ड ऑप्शन सही है। अगला है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक है। तो चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है और सीजीएस मात्रक मैक्सवेल होता है। तो इसमें हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, भंवर धाराओं का उपयोग किया जाता है। तो भंवर धाराओं का उपयोग जो किया जाता है, इसमें चार ऑप्शन है, धारा मापी के रुद्ध दौल बनाने में, चाल मापी में, विद्युत ब्रेक में और उपयुक्त सभी। तो भंवर धाराओं का उपयोग इन सभी चीज़ों में किया जाता है। तो हमारा इसका फोर्थ ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, लेंज का नियम संबंधित है। चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है आवेश संरक्षण के नियम से, ऊर्जा संरक्षण के नियम से, द्रव्यमान संरक्षण के नियम से और संवेग संरक्षण के नियम से। तो लेंज का जो नियम होता है वो ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुकूल होता है। तो हमारा जो सेकंड ऑप्शन है इसका सही है। अगला प्रश्न है, एक कुंडली की कुल लंबाई को अपरिवर्तित रखते हुए कुंडली में फेरों की संख्या दुगुनी कर दी जाती है तो उसका स्वप्रेरकत्व हो जाएगा। तो जिस कुंडली के स्वप्रेरकत्व का एक फॉर्मूला आता था, एल बराबर mu mu pi N square R बटे टू। तो एन होता था फेरों की संख्या, यहाँ पर एन का स्क्वायर है, तो यदि फेरों की संख्या दुगुनी करेंगे तो एन की वैल्यू टू रखने से स्क्वायर होने के कारण वो फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, स्वप्रेरकत्व तो उसका चार गुना हो जाएगा। तो हमारा जो ऑप्शन इसमें फर्स्ट सही होगा।
अगला प्रश्न है, खाली स्थान है। तो पहला खाली स्थान है, विद्युत चुंबकीय युक्तियों में डेड डैश के प्रभाव को कम करने के लिए क्रोड को पटलित बनाया जाता है। तो भंवर धाराओं के प्रभाव को कम करने के लिए क्रोड को पटलित बनाते हैं। तो यहाँ पर हमें भरना है भंवर धाराओं। दूसरा है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर डेड डैश के अनुक्रमानुपाती होती है। तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल के अनुक्रमानुपाती होती है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन होगा प्रेरित विद्युत वाहक बल। तीसरा प्रश्न है, स्वप्रेरकत्व किसी कुंडली के डेड डैश की माप है। तो यहाँ पर हम इसकी चुंबकनशीलता या चुंबकीय क्षेत्र में से कोई भी ऑप्शन भर सकते हैं। तो हम यहाँ समझ सकते हैं स्वप्रेरकत्व किसी कुंडली की चुंबकनशीलता की माप है। अगला प्रश्न है, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र डेड डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो प्रत्यावर्ती धारा जनित्र विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो यहाँ पर हमें विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत भरना है। ठीक है, इसके बाद आता है हमारा यूनिट सिक्स, नहीं ये फोर्थ है और फिफ्थ आता है, यूनिट फिफ्थ। तो यूनिट फिफ्थ देखते हैं हम। यूनिट फिफ्थ के ऑब्जेक्टिव हैं। पहला ऑब्जेक्टिव है सबसे कम तरंग दैर्ध्य है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, एक्स किरणों की, दृश्य प्रकाश की, गामा किरणों की, अवरक्त किरणों की। तो सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है गामा किरणों की। तो हमारा जिसका थर्ड ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत क्षेत्र के परिमाण कैपिटल ई तथा चुंबकीय क्षेत्र के परिमाण कैपिटल बी में संबंध है। तो चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र में एक रिलेशन होता है, वो होता है सी बराबर ई बटे बी, सी बराबर ई बटे बी। तो जी आपको ध्यान रखना है। तो इसमें हमारा यदि हम बी की वैल्यू निकालेंगे तो बी बराबर आ जाएगा ई बटे सी। तो हमारा इसका फर्स्ट जो ऑप्शन है वो सही है, आप ध्यान रखना सी बराबर ई बटे बी। ओके, चलिए अब आता है हमारा second option, sorry third question, ozone मंडल अवशोषित करता है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, दृश्य प्रकाश को, माइक्रो तरंगें, अवरक्त किरणें, परावैंगनी विकिरण। तो ओजोन मंडल परावैंगनी विकिरण को अवशोषित करता है।
अगला प्रश्न है, यदि विद्युत चुंबकीय तरंग में विद्युत वेक्टर एक्स दिशा में, चुंबकीय वेक्टर वाई दिशा में है, तो तरंग के संचरण की दिशा क्या होगी? तो तरंग विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों के लंबवत गति करती है। तो इसमें एक्स और वाई में तो चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र हैं, तो तरंग संचरण की दिशा होगी जेड डायरेक्शन में। तो जेड डायरेक्शन मतलब हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। दृश्य प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि होती है, तो दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य होता है सैंतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम तक। इसके तरंग दैर्ध्य की कोटि मीटर में यदि हम ज्ञात करेंगे तो इसका आंसर आ जाना चाहिए दस की घात माइनस के आठ मीटर। तो दृश्य प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि है दस की घात माइनस के आठ मीटर। अगला प्रश्न है खाली स्थान। विद्युत चुंबकीय तरंगों के स्पेक्ट्रम में सर्वाधिक आवृत्ति वाली तरंग है, तो सर्वाधिक आवृत्ति भी उसी तरंग की होती है जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। तो इसमें भी हमारा ऑप्शन होगा, इसका ऑप्शन होगा हमारा गामा किरणें। ओके, तो फर्स्ट में इसमें भरेंगे हम गामा किरणें। गामा किरणों का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है और आवृत्ति सबसे अधिक होती है। अगला प्रश्न है, विद्युत चुंबकीय तरंगें डैश डैश होती हैं, तो विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ होती हैं। अगला प्रश्न है, परावैंगनी लैंपों के बल्ब डैश डैश के बनाए जाते हैं, तो परावैंगनी लैंपों के बल्ब क्वार्ट्ज कांच के बनाए जाते हैं, मतलब क्वार्ट्ज के बनाए जाते हैं। तो इसमें हम बनाएँगे क्वार्ट्ज। अगला है, जीवाणुनाशक के रूप में डैश डैश तरंगों का उपयोग किया जाता है, तो जीवाणुनाशक के रूप में भी परावैंगनी किरणों का ही उपयोग किया जाता है। अगला है, सूक्ष्म तरंगों की तरंगदैर्ध्य का परास होता है, तो सूक्ष्म तरंगों की तरंगदैर्ध्य का परास एक मिलीमीटर कोटि का होता है। तो हमारा जे क्वेश्चन यहाँ पर खत्म होता है, पांचवा यूनिट। अब आता है हमारा छठवां यूनिट। तो छठवां यूनिट के कुछ क्वेश्चन हैं जिनको हम सॉल्व कर रहे हैं। पहला प्रश्न है हमारा, खाली स्थान ही है इसमें, इसमें से खाली स्थान ही आना है। तो पहला खाली स्थान है, ज्यामिति छाया में प्रकाश के अतिक्रमण को डैश डैश कहते हैं। तो ज्यामिति छाया में प्रकाश के अतिक्रमण को विवर्तन कहते हैं। तो इसमें विवर्तन हमारा भरा जाएगा। अगला है, श्वेत प्रकाश में पतली फिल्म के रंगीन दिखाई देने कारण की घटना है। तो इसमें हमारा आएगा व्यतिकरण। व्यतिकरण के कारण जो पतली फ़िल्म है वो रंगीन दिखाई देती हैं। तो हमारा इसमें ऑप्शन हो जाएगा, सॉरी, खाली स्थान हो जाएगा व्यतिकरण। अगला है, तरंग संचरण के दौरान समान कला में दोलन करते बिंदुओं के बिंदु पथ को डैश कहते हैं, तो इसको हम बोलेंगे तरंगाग्र। अगला है, बिंदु स्रोत के कारण उत्पन्न तरंगाग्र डैश होता है। तो बिंदु स्रोत के कारण उत्पन्न तरंगाग्र गोलीय होता है। अगला है, तरंग स्रोत के प्रेक्षक से दूर जाने के कारण तरंग दैर्ध्य में वृद्धि को डैश कहते हैं। तरंग स्रोत से प्रेक्षक सॉरी तरंग स्रोत के प्रेक्षक से दूर जाने के कारण तरंग दैर्ध्य में वृद्धि को कॉम्पटन प्रभाव कहते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर आएगा कॉम्पटन प्रभाव। तो इस तरह हमारे जे इस चैप्टर के जितने भी जो प्रश्न थे ऑब्जेक्टिव वो हमारे ख़त्म होते हैं। बाकी हम अगले वीडियो में बताएंगे।